RPSC school lecturer biology का जब से नोटिफिकेशन निकला है, आप लोगों ने की जो तैयारी है वो बड़ा जोरों शोरों से चल रही है। युद्ध स्तर पर आप लोग काम कर रहे हो, syllabus की आपने प्रिंट ले ली है, कई लोगों ने अपनी अपनी कोचिंग ज्वाइन कर ली है, कुछ ने टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर ली है, आप में से कई लोग study material को खंगालने में लगे हो, तलाशने में लगे हो, ये मिल जाए वो मिल जाए, लेकिन एक शब्द पर आप लोग रिपीटेडली ध्यान नहीं दे रहे। Syllabus के बाहर से भी क्या कुछ पढ़ना होता है क्या? मैं ये वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि कई चीजें आप लोग क्वेश्चन पेपर में जाके देखते हो, जब आपका एग्जाम होता है आपको तो ये कहाँ से आ गई, ये तो आउट ऑफ syllabus है। असल में आउट ऑफ syllabus biology में कुछ होता ही नहीं है। ये जो भी syllabus है वो इंडिकेशंस है बेसिकली। आप syllabus को शब्दशः ना ना माने कि भाई ऐसा लिखा है तो ऐसा ही होगा। तो ये जो वीडियो है ये एक्चुअली इसी बारे में कि क्या हमें कुछ आउट ऑफ syllabus भी चीजें देखनी चाहिए क्या। मैं अपने सारे डिस्कशन की आज की शुरुआत जो करूंगा वो टैक्सोनॉमी की यूनिट से करूंगा, जो कि आपके ट्वेल्थ लेवल पर भी है और आपके ग्रेजुएशन लेवल पर भी है। दोनों जगह टैक्सोनॉमी, लेकिन डिफरेंस क्या है? अगर आप यहाँ पर से जाओगे तो डेफिनेशन ऑफ लाइफ बायोडाइवर्सिटी, शब्द ध्यान रखेंगे, biodiversity, need of classification, concept of species, taxonomical hierarchy, binomial nomenclature. चलो यार ये तो बिल्कुल सब कुछ सिंपल है। यहाँ पर भी इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया है तो इन्होंने यहाँ पर भी क्लासिफिकेशन दिया है, ध्यान से देखें तो इस क्लासिफिकेशन में इस क्लासिफिकेशन में अंतर क्या है? कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन एक चीज़ को ध्यान रखना है कि ये जो यूनिट है, मजे की बात है होने को तो ट्वेल्थ लेवल की, लेकिन स्टिल आपको मेरे को मानना है कि इसको आपको डिटेल में करना चाहिए बहुत अच्छे से, क्योंकि काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस जगह पर आते हैं। आ, दूसरी बात होती है कि क्या इस जगह पर भी आउट ऑफ द syllabus चीज़ों को जाना चाहिए कि जरा एक बार फिर इस जगह पर ध्यान से देखते हैं। पहले मैं इस प्लांट ग्रुप वाले ये प्लांट क्लासिफिकेशन और प्लांट ग्रुप्स पर आ जाऊं। यहाँ पर इन्होंने कहा है कि salient feature and classification of the plants major group up to classes level, और इसमें कहीं भी इन्होंने ये डिफाइन नहीं किया कि ये मेजर ग्रुप का मतलब क्या है। फिर उन्होंने कहा नहीं नहीं यार थोड़ा डिफाइन कर देते हैं मेजर ग्रुप का मतलब क्या है। यहाँ पर इन्होंने syllabus को फिर से थोड़ा देखा होगा किसी व्यक्ति ने, और इन्होंने कहा कि देखो हम पूछना चाहते हैं कि structure, reproduction and life cycle of the following algae, fungi, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm. इस पूरे के पूरे syllabus में कहीं पर भी एंजियोस्पर्म के क्लासिफिकेशन के बारे में बात नहीं हो रही है प्रत्यक्ष तौर पर। एंजियोस्पर्म क्लासिफिकेशन यानी कि अगर मैं थोड़ा सा दिमाग चलाऊं तो इस मेजर ग्रुप में इन्होंने जिम्नोस्पर्म तक की तो बात कर ली है, मुझे इस मेजर ग्रुप में एंजियोस्पर्म को भी जोड़ना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, एटलीस्ट बेंथम हुकर तो करके ही जाना, ये सबसे मिनिमम की चीज होगी बेंथम हुकर क्लासिफिकेशन, क्योंकि ये बेंथम हुकर इस वाले जमाने में, ये पुराने जमाने का है सारा का सारा मामला, इस जमाने में भी बेंथम बेंथम एंड हुकर आता था। आपको कि इस जमाने में ऐसा क्यों बोल रहे हो? मैं आपको एक बुक दिखाना चाहूंगा, वो ये वाली है, ये वाली बुक, ठीक है। ये है आपकी एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास की। और मजे की बात है, ये, ये जो कवर पेज आपको नजर आ रहा होगा, अजीब नजर आ रहा होगा कि ये 2003 का एडिशन है, जब अभी से दो एडिशन पहले। ये सारा का सारा syllabus मजे की बात है यहाँ से उठाया गया है, और उस वाले syllabus में बेंथम हुकर क्लासिफिकेशन का बेसिक आइडिया था उस जमाने में। खैर, फिर यहाँ पर आपको आउट ऑफ syllabus और क्या पढ़ना चाहिए। आउट ऑफ syllabus में यहाँ पर इन्होंने कहीं भी एल्गी फंजाई जो ग्रुप दिए हैं, इसमें ये डिफाइन नहीं किया किसका लाइफ साइकिल। भैया एल्गी में तुम मेरे से क्लेमाइडोमोनास पूछना चाह रहे हो, यूलोथ्रिक्स पूछना चाह रहे हो, या ब्रायोफाइट्स में आप रिक्सिया फ्यूनेरिया टाइप का कुछ पूछना चाह रहे हो, यहाँ पर आप लाइकोपोडियम पूछोगे, सिलेजिनेला पूछोगे, या यहाँ पर आप साइकस पाइनस पूछोगे। जितने भी नाम लिए हैं ये सब आउट ऑफ syllabus है और ये तैयार करने हैं। ये चाहे आप डिटेल में तैयार ना करें, चाहे एलिमेंट्री तैयार करें, पर अगर आप एल्गी के कैरेक्टर पढ़ रहे हो, एल्गी की रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हो, एल्गी की लाइफ साइकिल पढ़ रहे हो, तो हैप्लोन्टिक डिप्लोन्टिक हैप्लोडिप्लोन्टिक पर ही खत्म नहीं करना, ये कहाँ अप्लाई हो रहा है वहां पर जाना है भैया, उस लेवल तक जाना ही पड़ेगा। अगली जो यूनिट है महत्वपूर्ण, अभी बड़ी महत्वपूर्ण है, उसमें भी आउट ऑफ syllabus काफी कुछ करना है। ये आपका ट्वेल्थ लेवल की सेकंड यूनिट है जिसमें हम बात कर रहे हैं structural organisation of the animal and plant. दिखने में तो ऐसा लग रहा है हिस्टोलॉजी और एनाटॉमी आएगी, लेकिन आप ध्यान से देखो कि इस प्लांट टिश्यू वाली पूरी यूनिट में कहीं भी सेकेंडरी ग्रोथ के बारे में बात नहीं कर रखी है। प्लीज पढ़ के जाना सेकेंडरी ग्रोथ। यहाँ पर इसको जरा स्पेशल एम्फेसिस देना कि लीव्स की एनाटॉमी भी आपको अच्छे से करनी है। मोनोकोट डाइकोट तो दिया ही है, लेकिन साथ में मेरा मानना है चूंकि आपके पीछे जिम्नोस्पर्म था, वहां साइकस पाइनस है, तो यहाँ पर भी पाइनस साइकस और स्टीलर सिस्टम जो कि टेरिडोफाइट का है उसको इस जगह पर और करके जाना। आउट ऑफ syllabus दिख रहा है मुझे पता है, वैसे तो यहाँ पर करना चाहिए इसको इस जगह पर जो आपने टेरिडोफाइट में स्टीलर सिस्टम, पर यहाँ पर भी एक बार और देख जाना। इधर की तरफ structure of flower, type of inflorescence and fruits, मजे की बात है इसको टेक्निकली कहा जाना चाहिए था मॉर्फोलॉजी, लेकिन पता नहीं ये स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर क्या होता है, मॉर्फोलॉजी बोलना चाहिए था। इस मॉर्फोलॉजी में इन्होंने स्टेम और रूट और लीफ की मॉर्फोलॉजी नहीं दे रखी है। आपने कहा फिर इसको पढ़े या नहीं पढ़े, भैया रूट और स्टेम तो पढ़ा जा सकता है, लीफ की जो बेसिक टर्मिनोलॉजी है उसको आपको पढ़ना चाहिए। पूरा का पूरा लीफ को वो हर एक पिन्नेटली कंपाउंड और वो ये सब कुछ यहाँ तक का तो करो, लेकिन उसके किनारे की जो नाम है मुझे खुद को भी याद नहीं है, वो नाम याद करना बीस बीस तरह के, उसके टिप्स के वेरिएशन इस लेवल पर मत करना। एटलीस्ट रेकिस, उसका जो मिडरिब होता है क्या होता है, वेनेशन क्या होता है, लीफ का अरेंजमेंट क्या होता है, कंपाउंड है सिंपल है, इम्पेरीपिन्नेट पिन्नेट है, वो सारा कुछ आपको देखना चाहिए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आपके एक अजीबोगरीब मामला है, वो है floral variation of the Ranunculaceae, Apiaceae, Asteraceae, Poaceae. यहाँ पर भी आउट ऑफ द कोर्स ध्यान रखना है कि यहाँ पर इन्होंने सिर्फ फ्लोरल वेरिएशन बोला है, लेकिन हमारी सजेशन है कि प्लीज सारे ही कैरेक्टर देख जाना, इनके फ्रूट्स वगैरह भी देखना है, सीड भी देखना है, और बेसिक अगर कोई यूनिक कैरेक्टर है, क्योंकि फ्लोरल वेरिएशन में सीड वीड नहीं आ रहा है, फ्लोरल में फिर फ्लावर फ्लावर थोड़ी करोगे, ओनली कोई फ्लोरल फ्लावर रट्टा, रट्टा मार कर थोड़ी जाओगे, आपको उसका ओवरऑल स्ट्रक्चर याद करना चाहिए। रूट वगैरह के अगर कोई यूनिक कैरेक्टर है, क्योंकि अच्छा एक और इसमें एक अच्छी चीज़ जो इन्होंने डिफाइन नहीं की है वो है इन सब की economic importance, economic importance plus इनके एग्जाम्पल्स, ये भी आउट ऑफ द कोर्स है, इसको देख के जाना, ये फ्लोरल वेरिएशन से काम नहीं चलेगा ओनली, ये देखने ही चाहिए, क्योंकि कितना दे देंगे फ्लोरल वेरिएशन हर एक चीज़ का, तो रट्टा मारने में अगर अपना है कि अगर ओनली फ्लोरल वेरिएशन हो तो मेरे ख्याल से दो पेज में पूरी चार फैमिलीज खत्म हो जाएंगी। इतने गैर जिम्मेदार लोग तो नहीं हो सकते कि दो पेज में सारी चार फैमिलीज खत्म कर लो और वाह भाई वाह तुम तो मजे ले लो, ऐसा तो नहीं होने वाला है, कुछ एक्स्ट्रा तो करना ही पड़ेगा। तो इसलिए ओवरऑल कैरेक्टर जो होता है किसी फैमिली का उसको आपको देखना है। ठीक है, आप हर चीज़ को बहुत डिटेल में मत कीजिए, ये वाली चीज़ आप डिटेल में करेंगे, फ्लोरल वेरिएशन आप डिटेल में कर रहे हो, बट इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, एग्जाम्पल्स, कोई यूनिक बात अगर है तो वो सब कुछ आपको देखना चाहिए। आ, यहाँ पर वापस आ जाए, मॉर्फोलॉजी पर बात कर रहा था मैं, रूट स्टेम लीफ को आपको देख के जाना है, आउट ऑफ द कोर्स है पर करना है। Secondary growth out of the course है पर करना है, उसमें सब कुछ आ जाएगा। एनुअल रिंग क्या होती है और सॉफ्टवुड और हार्डवुड क्या होती है, एटम वुड और स्प्रिंग वुड क्या होती है, जितना भी कुछ आपको आता है। और इसमें भी कई जगहों पर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस वगैरह का मामला। जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन, ये ट्वेल्थ लेवल का है। क्या आपको लगता है इतने से में मामला खत्म हो जाएगा? नहीं होगा। जरा इस यूनिट को और इस सेल बायोलॉजी वाली यूनिट को ध्यान से देखो। सेल बायोलॉजी वाली यूनिट के अंदर chromosome structure type and aberration दे रखा है, जो कि मजे की बात है टेक्निकली देखा जाए तो इसका हिस्सा है। यानी कि सेल बायोलॉजी वाले लेवल पर आपको बहुत सारा क्रोमेटिन लेवल तक देखना है। प्लीज क्रोमेटिन रिमॉडलिंग मत देखना, नहीं तो आपके अंदर का ज्ञान जाग जाए और आप सी एस आर नेट तैयारी करने लग जाओ, वैसा मत करना। पर क्रोमेटिन का बेसिक स्ट्रक्चर, हेटेरोक्रोमेटिन क्या होता है, यूक्रोमेटिन क्या होता है, क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर क्या होती है, आपका मोनोसोमी, डाइसोमी, ट्राइसोमी, ये सब क्या होते हैं, बेसिक बीमारियां कौन सी होती हैं, फ्रेजाइल एक्स क्रोमोसोम क्या होता है, इस टाइप से। यहाँ पर इन्होंने सिर्फ मेंडेलियन इनहेरिटेंस दे रखा है। अगर सिलेबस वाइज और किताब को उठा के देखा जाए, जो कि अगेन मैं आपसे कहूंगा कि पुरानी एनसीईआरटी देखो तो प्लीज पेडिग्री एनालिसिस करके जाना, human genetics. Chromosome theory of inheritance अगर देखें तो ओनली सटन बावेरी की बेसिक से थ्योरी होगी कि भैया क्रोमोसोम थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस किस प्रकार से जेनेटिक्स को समझाती है, कैसे एनाफेज वन और एनाफेज टू का डिफरेंस होता है। लेकिन यार इस इससे तो काम नहीं चलेगा, आपको कुछ और भी देखना चाहिए। वो कुछ और क्या होगा, तो भैया आपको यहाँ पर वापस वही बीमारियां जो अभी अभी मैंने बोली थी, जो कि आपके सेल बायोलॉजी के साथ जोड़ रखा है, वहां तक का level. Sex determination human beings, तो ये क्या ओनली ह्यूमन बीइंग पे खत्म करेंगे क्या? ये एक डिटेल टॉपिक है जिसमें आपको मुलेरियन डक्ट और वॉल्फियन डक्ट वाले लेवल पर जाना चाहिए। अगर मैं इसको शब्दशः उठाऊं तो, कि भाई मुलेरियन डक्ट क्या होती है, वॉल्फियन डक्ट क्या होती है, कैसे सेक्सुअलिटी सेक्स ऑर्गन डेवलप होता है, तो यार उस लेवल पर तो अपन पढ़ेंगे नहीं क्योंकि वो तो डेवलपमेंटल बायोलॉजी है। तो इसमें क्या पढ़ोगे? तो इसमें आप शब्द सिर्फ इतना सा उठाना, सेक्स डिटर्मिनेशन, ह्यूमन बीइंग को तो करना है पर एम्फेसिस मत देना। यहाँ पर आप ड्रोसोफिला को भी करना है तो आपको तिलचट्टा या जो आपका टिड्डा होता है वो भी देखना है, तो हैन यानी कि बर्ड्स में भी देखना है और फिशेज में भी देखना है, सी एलिगेंस में भी देखना है, सबकी एक टेबल होती है सिंपल सी, उतना देखना है। उसके अलावा क्या देखना है, बार बॉडी फॉर्मेशन देखना है, ध्यान रखना। साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस का थोड़ा बहुत आइडिया यहाँ पर होना चाहिए। Linkage and crossing over, only linkage and crossing over नहीं होगा इसमें, बेसिक आइडिया ऑफ मैपिंग, जो कि अगेन ये जो आपकी एनसीईआरटी वाली बुक है जो कि मैंने यहाँ पर बताई थी, इसके अंदर मैपिंग के भी टॉपिक्स हैं, उसको आपको देख के जाना है। यहाँ पर इवोल्यूशन के नाम पर origin of life theory, theories and evidence, इसमें पूरा इवोल्यूशन आ गया भैया। इसमें स्पीसिएशन भी करना है तो आपको सिलेक्शन भी करना है, आपको सारे इवोल्यूशनरी फोर्सेस जिसको जेनेटिक ड्रिफ्ट बोलते हैं, माइग्रेशन बोलते हैं, Hardy Weinberg principle, population genetics, सब कुछ है इसके अंदर एनसीईआरटी में, वो सारे के सारे टॉपिक्स देखना है। तो इस वाले यूनिट के लिए मैं स्पेशली कहूंगा प्लीज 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 syllabus को भूल जाओ, whatever comes in the genetics सब कुछ करके जाना, क्योंकि इसमें कुछ लिखा हुआ ही नहीं है असल में। और ये आपको बहुत जबरदस्त फंसाएगी ये वाले यूनिट, बहुत जबरदस्त मतलब अच्छा वाला जबरदस्त। सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन बड़ी अजीबोगरीब यूनिट है यार। इस जगह पर इन्होंने डिफाइन ही नहीं किया है कि ये आपसे कैधरिन इंटीग्रिन जैसी चीजें पूछेंगे। ऑब्वियसली इसका मतलब यही होता है जब सेल और एलिमेंट्री सिग्नलिंग भी पूछेंगे, elementary signalling, basic G proteins क्या होते हैं और <clears throat> आपका एंजाइम लिंक रिसेप्टर्स क्या होता है, ये सब कुछ पूछेंगे। Cell organelle structure and function, basic आप सीबी पंवार और इस तरह की बीडिंग बीडी सिंह टाइप की बुक पढ़ रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, अगला ये एक अजीबोगरीब चीज जिस पर आप लोग ध्यान नहीं देते हैं वो है chemical constituents of the living cell. इसमें इन्होंने स्ट्रक्चर एंड फंक्शन लिखा है। यहाँ पर यार स्ट्रक्चर तो समझ में आता है, इसमें आप अमीनो एसिड के स्ट्रक्चर पढ़ लो, सारे प्रोटीन की स्ट्रक्चर पढ़ लो, कार्बोहाइड्रेट में मोनोमर, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड के स्ट्रक्चर, बॉन्ड्स और ये सब कुछ पढ़ लो। लेकिन एक चीज मेरी तरफ से करके जाना वो है इन सभी के केमिकल टेस्ट, केमिकल टेस्ट किसको किससे आइडेंटिफाई करते हैं, ये एक बहुत फेमस सा क्वेश्चन है। कौन से वाले रिड्यूसिंग शुगर है, कौन से नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, किस अमीनो एसिड के लिए कौन सा स्पेसिफिक टेस्ट है, प्रोटीन की स्टेनिंग किससे करते हैं। इसी प्रकार से लिपिड के अंदर जाओगे तो फैट नंबर क्या होता है, वो एक बेसिक चीज होती है जो पूछी जा सकती है। न्यूक्लिक एसिड पर जाओगे तो न्यूक्लिक एसिड में डीएनए आरएनए की स्ट्रक्चर, आरएनए में तीनों टाइप की स्ट्रक्चर, इनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं कि डीएनए पर किन चीज़ों के प्रभाव से डीनेचुरेशन हो जाता है, किन चीज़ों के प्रभाव से रीनेचुरेशन एक्सेलरेट करता है, डीएनए को स्टेन कैसे करता है, ये बहुत माइन्यूट सी छोटी छोटी सी बातें हैं जो आपको कर लेनी चाहिए। एंजाइम्स के सेंस में चले जाओगे तो एंजाइम्स में भी आपको डिटेल ग्रेजुएशन लेवल पर तैयार करना चाहिए। इस जगह पर आपको एक और चीज का ध्यान रखना है, ये एंजाइम एक्शन जब भी हो तो आपको प्लीज ये ग्राफ वगैरह के बारे में बेसिक आइडिया होना चाहिए कि भैया जी ये मामला केएम का है, ये मामला वीएम का है, और इस ग्राफ के जो तीन चार वेरिएशन होते हैं कि ये वाला वेरिएशन क्या होता है या ये वाला वेरिएशन क्या होता है, जिसको कि मैं सही ढंग से बनाने का प्रयास करूंगा, या फिर ये वाला वेरिएशन अपना क्या होता है। ठीक है, तीन वेरिएशन यानी कि तीन तरह के जो इनहिबिशन हैं उनके बेसिक ग्राफ, बहुत सिंपल सिंपल एक टेबल होती है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। आ, अगला आता है आपका डेवलपमेंटल बायोलॉजी। ग्रेजुएशन लेवल का टॉपिक है और इसमें आउट ऑफ द कोर्स काफी कुछ करना चाहिए, स्पेशली अगर आप इस वाली लाइन पे जा रहे हो यहाँ से यहाँ तक, तो इसमें इन्होंने कहीं भी चिक एम्ब्रियो के बारे में बात नहीं की है, ये यहाँ पर जरूर बात की है, लेकिन चिक एम्ब्रियो की बेसिक जो फीचर्स होती है उसका डेवलपमेंट है, चिक एंड फ्रॉग, इन एग्जाम्पल्स को लेके आपको काम करना है, चाहे आपको कितना भी आउट ऑफ द कोर्स लग जाए, थोड़े बहुत कॉम्प्रोमाइजेस देखो करने पड़ेंगे। ठीक है, रिजनरेशन और एम्फीबियन लिम्ब रिजनरेशन और रिजनरेशन अलग अलग टॉपिक दिया है। यहाँ पर आपको सभी प्रकार के बाकी के लोगों का जो रिजनरेशन है वो रट्टा मारना है, चाहे आपको कितना भी आउट ऑफ कोर्स लगे। थोड़ी छोटी छोटी सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। जब आपसे पार्टुरेशन के बारे में और प्रेगनेंसी के बारे में बात की जा रही है और स्पेशली डिफाइन नहीं किया है कि इंसान के बारे में दूसरों के बारे में, तो सभी के गेस्टेशन पीरियड पे रट्टा मारना है। आ, इंसान की जो प्रेगनेंसी से लेकर पार्टुरेशन तक के सारी स्टेप्स को सही ढंग से करना है, चाहे आपको कितना ही आउट ऑफ कोर्स लग जाए। ये पांच सात चीजें आपको आ, इस जगह पर याद रखनी है। और सबसे खतरनाक यूनिट तो ये वाली है, इसमें तो कुछ लिखा ही नहीं है। ग्रेजुएशन लेवल की यूनिट में यूनिट नंबर छः है ये। यहाँ पर इन्होंने कहीं भी सीड के बारे में नहीं लिखा, सीड जर्मिनेशन के बारे में नहीं लिखा, सीड जर्मिनेशन, इधर एम्ब्रियोजेनेसिस तो लिख दिया, लेकिन एम्ब्रियोजेनेसिस के आगे की बात यहाँ पर एंडोस्पर्म के डेवलपमेंट के बारे में बात नहीं कर रखी। ये तीन चार topic out of the course इसमें से तैयार करना है। So all the best to all of you guys. बहुत अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, खूब सारा किया जा सकता है, बहुत सारा टाइम है, बहुत सारी एनर्जी भी आप सबके अंदर है। So start preparing and all the best to all of you. हमारे कोर्सेज में सबसे महत्वपूर्ण चीज जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं वो study material, twelfth level, graduation level, PG level, तीनों के लेवल का हमारा ओवरऑल study material है, जिसका डिस्क्रिप्शन इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। तीन वीडियोस अलग अलग हैं, उनको आप डिटेल में देखें। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, होम डिलीवरी होती है और सिर्फ हमारे इंस्टीट्यूट से ही अवेलेबल कराया जाता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जिस तरीके से आप हमसे जुड़ सकते हैं वो होती है टेस्ट सीरीज। टेस्ट सीरीज जो school lecturer biology हमने स्टार्ट की है वो है टारगेट 2025 के हिसाब से। ये टारगेट 2025 का सारा का सारा मामला कुछ इस तरीके से है कि आपकी एक लाइव टेस्ट सीरीज होगी। इस लाइव टेस्ट सीरीज में तीन अटेम्प्ट का मॉडल हमने इस्तेमाल किया है। हमारा मानना है कि जो टेस्ट सीरीज है वो टेस्ट है वो सतत दिए जाने चाहिए, कंटिन्यूअस, लगातार। इसमें अटेम्प्ट नंबर वन को हमने कहा है कि लर्निंग के लिए आप इसको इस्तेमाल करें, जिसमें आप पैटर्न जो हो वो एक पर्टिकुलर डेट पे आप देख लेंगे, हाँ यार सेल बायोलॉजी ऐसे तैयार होती है और अभी मैं सेल बायो का एग्जाम दे लूं तो मेरे इतने नंबर आएंगे। इस वाले अटेम्प्ट में हम आपको आंसर नहीं बता रहे हैं, इसको आप ध्यान से सुनेंगे। अटेम्प्ट नंबर टू आपका एक ग्रांड टेस्ट होगा, उसके लगभग डेढ़ महीने बाद। उसके ठीक पहले हम कहेंगे ये सात दिन के अंदर आप ये दस टेस्ट दोबारा से दो जो कि आप पीछे देके आ चुके हो, आठ या दस जो भी आपने किए होंगे वो आपने सारे के सारे उस ग्रांड टेस्ट की प्रैक्टिस के दौरान दिए। उस वक्त हम आपको कहेंगे इसके आंसर भी देखो, याद भी करो और इसके बेसिस पे ग्रांड टेस्ट दो। ग्रांड टेस्ट बेसिकली आधा syllabus. इस वक्त आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्टअप करेगा क्योंकि हमने आपको उन प्रश्नों के उत्तर भी रटवा दिए। सेकंड अटेम्प्ट में याद करना, पहले में नहीं करना, ऐसी हमारी रिक्वेस्ट होती है। थर्ड अटेम्प्ट आपको हम दोबारा से तैयारी कराएंगे कि दोबारा एक बार उन्हीं टेस्ट का अटेम्प्ट दो जो आपने ग्रांड टेस्ट के वक्त दिए थे, और ये आप दो मॉक टेस्ट के ठीक पहले। मॉक टेस्ट एग्जाम के वक्त आने वाला है जो कि शायद अप्रैल में कभी आ रहा है आपका मॉक टेस्ट। उस वक्त हम आपको कहेंगे सारे के सारे टेस्ट खोल दिए, अटेम्प्ट दिए जाओ, दिए जाओ, दिए जाओ। तीसरी बार आप उस टेस्ट को फिर दोगे। सौ सौ क्वेश्चन होते हैं एक टेस्ट में। ये तीन अटेम्प्ट का मॉडल हमारा असिस्टेंट प्रोफेसर में काफी इफेक्टिव रहा है, दूसरे कोर्सेज में हमारा काफी इफेक्टिव रहा है। तो ये हमारा टेस्ट सीरीज का ओवरऑल मॉडल होता है। इसका जो पैटर्न है, इसका जो शेड्यूल है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये पूरा का पूरा मॉडल आपका 10 नवंबर से शुरू हो रहा है। 10 नवंबर से लेकर इसको अगर आप देखें तो ये लगभग मई तक का हमने पूरा मॉडल बनाया है। इसमें आ, हर जगह पर हमने डिफाइन किया है ग्रेजुएशन लेवल का टेस्ट है, ट्वेल्थ लेवल का टेस्ट है या पीजी लेवल का टेस्ट है। इस इस वाले जो शेड्यूल है इसको देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 180 दिन में तैयारी कैसे करें, इस तरह के टाइटल का एक वीडियो है, उसको आप पूरा का पूरा देखिए। पूरी टेस्ट सीरीज इस तरीके से डिफाइन हो रही है। इसमें ये सिर्फ टेस्ट दिख रहा है आपको, इसमें नंबर ऑफ टेस्ट हो सकता है सत्रह नौ हो सकता है, हम इसको तीस कर दें। It all depends on the number of students and their demand. आपकी क्या आवश्यकता है, कितने आप स्टूडेंट्स हो, उस हिसाब से ये वेरी करता जाएगा। इसीलिए इस टेस्ट की सीरीज की जो फीस है वो भी वेरी करती है कि ये तो वो टेस्ट है जो आपके मिनिमम है, अगर हमने इसको ज्यादा कर दिया तो ऑब्वियसली फीस भी थोड़ी सी बढ़ जाती है। अगली चीज आती है जो हम आपको पता होनी चाहिए, वो हमारा एक रिकॉर्डेड सेशन होता है। रिकॉर्डेड सेशन बेसिकली हम अगर पहले तो मैं टेस्ट सीरीज के बारे में बात करूं, टेस्ट सीरीज हमको कहते हैं कि जिनको रेगुलरिटी चाहिए पढ़ने की, भाई थोड़ा आइडिया लग जाए कैसे पढ़ते हैं। रिकॉर्डेड सेशन हम उनको बोलते हैं जिन्होंने काफ़ी कुछ पढ़ रखा है, एक बार वो मैप नोट्स स्टाइल में चीज़ों को पढ़ना चाहते हैं और जल्दी जल्दी रिवाइज करना चाहते हैं, उनको हम सजेस्ट करते हैं कि भाई आप रिकॉर्डेड सेशंस लीजिए, बड़े इफेक्टिव होंगे। इसमें ओल्ड और न्यू बैचेस के लगभग सारे के सारे वीडियो हम लोग ऐड कर देते हैं, जिससे कि भाई हाँ आप कंटेंट आपके पास प्रॉपर आ जाए। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि graduation level, post graduation level, twelfth level, इसका study material अलग होता है, तो उसी तरीके से रिकॉर्डेड लेक्चर्स के भी लेवल अलग अलग होते हैं। तीसरा हमारा एक अच्छा कोर्स है वो है प्रैक्टिस कोर्स। प्रैक्टिस कोर्स में बेसिकली हम आप, आपके पास कंटेंट भी है, फलानी एक्स वाई जगह से आपने कोचिंग भी कर रखी है, शायद 2022 वाले बैच में आपके पास नोट सारे के सारे अवेलेबल हैं। आप प्रश्नों में जाकर उलझ जाते हैं, आपसे प्रश्न नहीं बनते, प्रश्न सॉल्व नहीं होते, कंफ्यूजन ज्यादा होता है, गलतियां ज्यादा होती है। अगर आपको इस टाइप की बीमारी है तो इसका इलाज है ये वाला प्रैक्टिस कोर्स, जिसमें हम लाइव स्टडी आउट सेशन लेते हैं। एक प्रीमियम प्रैक्टिस कोर्स होता है जो कि सिर्फ प्रश्नों पर आधारित होता है, वो सीरीज हर वक्त ऑन होती है, कोई सा भी टेस्ट कभी भी दो, हर एक के तीन तीन चार चार अटेम्प्ट होते हैं और हम उसमें सजेस्ट करते हैं कि आप रैंडमली अपने टेस्ट किस प्रकार से दे सकते हैं। और ये जो लाइव टेस्ट सीरीज जो मैंने अभी आपको बताई है वो इसी का हिस्सा होती है। ये होता है प्रैक्टिस कोर्स। एक होता है प्रीमियम कोर्स। पीछे जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई हैं, चाहे वो आपका इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है लाइव फिलिंग क्लासेस होती हैं। फिलिंग क्लास में मतलब है कि कोर्स हमने पूरा पढ़ा दिया है, फिर सुनीता ने कहा सर ये जो टॉपिक है ना सेल साइकिल, इसको एक बार फिर दोबारा पढ़ाया जाए, तो उसको हम बोलते हैं फिलिंग क्लास, कि मेन क्लास तो है ही सही। या किसी विनोद ने कहा कि सर मुझे ये डाइजेशन याद करने में दिक्कत हो रही है, इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक हो सकती है, तो सर ने क्या किया, एक और क्लास ली, उसमें उसको शॉर्ट ट्रिक से याद करने की क्लास ली, तो इसको बोलते हैं फिलिंग क्लास। ये लाइव क्लास होती है। रिकॉर्डेड लेक्चर ओल्ड और न्यू बैच जो आपको मैंने अभी बताया है वो यहाँ पर अवेलेबल है। लाइव स्टडी आउट सेशन इसके अंदर होते ही होते हैं, प्रीमियम प्रैक्टिस कोर्स इसके अंदर होता ही होता है और लाइव टेस्ट सीरीज इसके अंदर होती ही होती है। आप किस प्रकार का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं वो आपकी इच्छा है।